Hello students, welcome to my channel Direction Vision. और हम लोग RS KHURMI सॉल्व कर रहे हैं। तो आज का जो वीडियो होगा वो शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम पर हम लोग सॉल्व करेंगे। मींस शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 127 RS KHURMI का। A beam which is fix at one end and free at another end is called. एक ऐसा बीम जिसका एक सिरा फिक्स हो तथा दूसरा सिरा फ्री हो उसे हम कैंटीलीवर बीम कहते हैं। तो ऑप्शन में आपका कौन सा ऑप्शन इसको करेक्ट करेंगे? ऑप्शन हम डी करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 28, 128 का। A beam supported at its both end is not a simply supported beam. करा एक ऐसा beam supported at its both end is not a simply supported beam, means दोनों पर, दोनों सिरे पर हम सपोर्ट देते हैं, क्या उसको हम सिंपली सपोर्टेड बीम नहीं होता है? तो कहेंगे नहीं होता है। तो ये ट्रू है या फॉल्स है? तो कहेंगे भाई जो आप बोल रहे हैं वो फॉल्स है। ये दो, दो सपोर्ट पर जो टिका रहता है उसी को हम सिंपली सपोर्टेड बीम कहते हैं। ऑप्शन बी सही होगा। 129 question, a beam extending beyond the support. एक ऐसा बीम जो सपोर्ट से बाहर निकला हो उसे हम ओवरहैंगिंग बीम कहते हैं। तो ओवरहैंगिंग बीम ऑप्शन में देखिए कौन सा है, ऑप्शन सी 129। तो क्वेश्चन नंबर 129 का ऑप्शन सी है। चूंकि हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं या इसके पहले वाला जो वीडियो हम लोग RS KHURMI का, चाहे प्रिंसिपल प्लेन और प्रिंसिपल स्ट्रेस बेस पर, चाहे इंट्रोडक्शन बेसिस पर जो हम लोग question by part by part करके सॉल्व कर रहे हैं, आप उसे भी देख सकते हैं। यदि आप नहीं सॉल्व, सॉल्यूशन देख पाए हैं तो हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे। आप बिल्कुल हर एक यूनिट वाइज आप RS KHURMI का सॉल्यूशन एकदम आसान तरीके से आप सॉल्व कर पाएंगे। हम सॉल्यूशन कराते वक्त बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करते हैं जो आपको किसी अदर क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसान करेगा। मीन्स जाहिर सी बात है एक क्वेश्चन को किस तरीके से पुटअप होता है हम उन सभी चीज़ों को यहाँ पर बताएंगे, बताते हैं, यानी बताएंगे भी इस वाले वीडियो में। और पिछला वाला जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उसमें भी बताया गया। आप बिल्कुल इस वीडियो को, पीछे वाले वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। यदि आप किसी SSC JE या uuprvunl या UPSSSC, चाहे सिविल हो मैकेनिकल हो सोम सभी को पढ़ना है, तो जाहिर सी बात है ऐसे स्टूडेंट्स बिल्कुल आप वीडियो को एकदम अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि ये रिवीजन है जो आप एग्जाम देने जाएंगे उसके, उसके लिए। तो हाँ हाँ एक चीज़ और है कि हमारे जो सेमेस्टर एग्जाम वाले जो स्टूडेंट्स हैं, जिसके लिए सेमेस्टर एग्जाम है, उसमें भी कोरोना काल में ऑप्शनल क्वेश्चन जो पुट, पुटअप किया जा रहा है, यूनिवर्सिटी कर रही है, तो जाहिर सी बात है हमारे डिप्लोमा स्टूडेंट्स भी को भी ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए हम लोग आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ए बीम 130 का question, a beam encasted at both the end is called. एक ऐसा बीम जिसका दोनों सिरा फिक्स हो उसे फिक्स बीम कहते हैं। तो ऑप्शन कौन सा, बी।
क्वेश्चन नंबर 131, 131, a beam supported on more than two support, a beam supported on more than two support is called. एक ऐसा बीम जो दो से अधिक सपोर्ट पर टिका हो उसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस बीम। तो ऑप्शन देखिए कंटिन्यूअस बीम कौन सा है, ऑप्शन डी आपका कंटिन्यूअस बीम है। क्वेश्चन नंबर 132, a cantilever beam is one which fix at both end, नहीं, a cantilever beam is one which, एक ऐसा कैंटिलीवर बीम कैसा होता है, कहेंगे जिसका एक सिरा फिक्स हो तथा दूसरा सिरा फ्री हो, fix at one end and free at another end. Option B is the correct question number 132। Question number 133, देखिए RS KHURMI में थोड़ा सा, अ, जो solution में मे बी कहीं आंसर में बाई मिस्टेक हो गया होगा, तो हम लोग कॉन्सेप्ट के अनुसार देखेंगे, जो आएगा वो सही है, आर आंसर को मैच नहीं कराना है, मतलब जो दिया है वही हम भी बोलेंगे, ऐसा नहीं है हमारा आंसर कुछ और हो सकता है, क्वेश्चन उनका है। A simply supported beam one which supported on more than two support, एक simply supported beam is one which supported on more than two support. क्या एक सिंपली सपोर्ट दो से अधिक सपोर्ट पर टिका रहता है? बिल्कुल नहीं टिका रहता है। ऑप्शन कौन सा है? बी, गलत बोल रहे हैं कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम जो, अ, दो से अधिक सपोर्ट पर टिका है, नहीं, उसको हम कंटिन्यूअस बीम कहते हैं, सिंपली सपोर्टेड नहीं बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 134, an overhanging beam must be overhang on both side. एक overhanging beam must be overhang on both side, क्या ओवरहैंगिंग बीम जरूरी है कि दोनों साइड्स पर ही ओवरहैंग हो, मतलब दोनों सिरा, सिरे उसके बाहर निकला हो? देखिए वन, आप ओवरहैंगिंग बीम ही दो तरह का होता है, वन साइडेड ओवरहैंगिंग बीम और बोथ साइडेड। तो करा an overhanging beam must be overhang on both side, क्या यह जरूरी है कि दोनों सिरा दोनों सपोर्ट पर बाहर निकला हो? नहीं। तो कहेंगे ऑप्शन कौन सा है, ऐसा नहीं है, तो हम लोग इसको बोलेंगे रॉन्ग, यानी कि गलत है, question wrong. Question number 135 है, a fix beam is one which is fix at one end, one its end. तो 135, क्वेश्चन नंबर 135 का a fix beam is one which is fix at one end of its end and both of its end. तो जाहिर सी बात है एक फिक्स बीम मतलब क्या होता है, जिसका दोनों सिरा हमारा क्या हो, फिक्स हो। तो ऑप्शन कौन सा होगा, बी होगा। एक कंटिन्यूअस बीम इज वन विच, एक continuous beam supported on more than two support. Option C देखिए एकदम साफ साफ दिख रहा है, बाकी fix at one end free at other गलत है, एक्सटेंडिंग बियॉन्ड द सपोर्ट, इसको सिंपली, अ, ओवरहैंगिंग बीम बोलते हैं। Fix at both end, fix at both end, इसको हम फिक्स बीम कहते हैं, तो ये होगा नहीं। क्वेश्चन नंबर 137 देखिए, क्वेश्चन नंबर 137 का a concentrated load is one which, Option A act at a point, act at a point on a beam, sphere, sphere और non uniformly over the whole length of the beam, मतलब एक तरह से फैला हुआ। Spread uniformly over the whole length of the beam, very uniformly over the whole length of the beam. करा क्या एक बिंदु पर लगा हो, कंसंट्रेटेड, बिल्कुल। कंसंट्रेटेड लोड क्या होता है, the intensity of the load which are acting on a beam are very small length यानी एरिया, कुछ भी कह सकते हैं, बहुत छोटे से एरिया पर कार्य करता है, उसको हम पॉइंट लोड या कंसंट्रेटेड लोड कहते हैं। तो कंसंट्रेटेड लोड होता है, कंसंट्रेटेड मोमेंट होता है, कंसंट्रेटेड टार्क होता है। यहाँ पर लोड का जिक्र किया गया है, ऑप्शन आपका कौन सा होगा, A. Question number 138, a load, a load which act at a point on a beam is not called uniformly distributed load. A load which act at a point, नाम से पढ़ेंगे क्योंकि यदि ये नॉट नहीं रहता तो इसका आंसर कुछ और हो जाएगा, यदि नॉट है तो इसका आंसर कुछ और हो जाएगा। तो नॉट यदि आप पढ़ नहीं पाए तो आ, आप गलत क्वेश्चन कर पाएंगे। करा एक बीम पर यदि एक पॉइंट लोड लगा है तो हम उसे यूडीएल लोड नहीं कहते हैं, तो कहेंगे बिल्कुल सही आप बोल रहे हैं भाई, उसको यूडीएल लोड नहीं कहते, उसको हम डिस्ट्रीब्यूटेड लोड कहते हैं। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा 138 का ए। 139, क्वेश्चन नंबर 139 देखेंगे, a uniformly distributed load may be assume, a uniformly distributed load may be assume to have like a point load at a, at the centre of gravity of the load for all sort of calculation. जब आप कहते हैं ना कि कैपिटल डब्ल्यू बराबर स्मॉल डब्ल्यू इंटू एल, हम तो कहते हैं कि लोडिंग डायग्राम का शेप कैसा है। यदि रेक्टेंगुलर शेप है, रेक्टेंगुलर का एरिया निकालिए और जो एरिया होगा वहीं उसके सेंट्राइड पर लगेगा। यदि ट्रायंगुलर लोड लगा है उसका भी एरिया लगाएंगे और वहीं सेंट्राइड पर लगेगा, या सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो आप मैकेनिक्स में निकालते थे उसी प्रकार लगेगा। यदि वो पैराबोलिक कर्व में लगा है, जाहिर सी बात है पैराबोलिक का आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालिए, वहां पर आपका वही कैपिटल डब्ल्यू लगेगा। तो जो आप कैपिटल डब्ल्यू बराबर स्मॉल डब्ल्यू एल कहते हैं, capital W is equal to small W into L, ये आपका यूडीएल लोड का एरिया है। यूडीएल लोड का जो शेप होता है वो रेक्टेंगुलर शेप में लोडिंग लगता है और इसका एरिया डब्ल्यू इंटू एल कहते हैं और यही आपका कैपिटल डब्ल्यू होता है। तो कह रहा है क्या एक यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड में be assume to behave a like a point load at the centre of gravity of the load for all sort of calculation. क्या हम छोटे से कभी कैलकुलेशन में हम कैपिटल डब्ल्यू में कन्वर्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, उसको हम इक्विवेलेंट लोड बोलते हैं। और इक्विवेलेंट लोड कहाँ लगता है? सेंटर ऑफ ग्रेविटी पर। यदि इसको और ज़्यादा डीपली आपको पढ़ना है तो जाहिर सी बात है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और आपको इस वीडियो का जो हम, अ, शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का जो हम बता रहे हैं इक्विवेलेंट लोडिंग का, या हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहे हैं, वहां से आपको इसकी पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। नेक्स्ट हम लोग यानी इसका ऑप्शन ए सही है।
क्वेश्चन नंबर 139 का ऑप्शन ए सही है। कह रहा है क्वेश्चन नंबर 140 का, देखिए एक सौ, अ, एक सौ चालीस वाला देखते हैं क्वेश्चन 140 का। A load, a load which is, which is spread over a beam in such manner that vary uniformly over the whole length of the beam is called uniformly distributed load. 140 का तो जाहिर सी बात है, बताइए क्या होगा, तो कहेंगे डिस्ट्रीब्यूटेड लोड होगा। डिस्ट्रीब्यूटेड लोड यदि पूरी लंबाई पर यूनिफॉर्मली हमारा लोड लगा है, a, a, a load which spread over the beam is such a manner that it vary uniformly over the whole length, पूरी लंबाई पर beam is called uniformly distributed load. तो ऑप्शन कौन सा मारेंगे, option distributed load. The shear force at a point on a beam is the algebraic sum of the all, all force of either side. जब आप shear force और बेंडिंग मोमेंट का कॉन्सेप्ट देखते थे तो shear force का डिफिनीशन भी, या shear force diagram जब बनाते हो उसका डिफिनीशन यही बोलता है shear force diagram का कि अलजेब्रिक किसी सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड में, किसी सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड में जितने बल लग रहा है उसका अलजेब्रिक सम होता है, तो वही आपका सेक्शन पर shear force होता है। या राइट हैंड साइड में टोटल अलजेब्रिक सम हम लोग फोर्स जितने लगे हैं उसको बोल देंगे, तो वही आपका सेक्शन पर shear force होगा। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option A is the correct. 142 का the bending moment at the point, question number 142, the bending moment at a point on a beam is algebraic sum of the all moment of either side of the, of the point. जाहिर सी बात है सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड में टोटल मोमेंट का यानी कि मोमेंट का अलजेब्रिक सम होता है। ऑप्शन ए सही है। The bending moment on the section is, section is maximum. ध्यान, ध्यान देंगे इस प्रकार के क्वेश्चन थोड़ा सा हम इसका ट्रिक बताएंगे, आप गलत नहीं कर पाएंगे। The bending moment on the section is maximum where shear force is, देखेंगे शेयर कभी कभी क्या होता है कि यार जीरो करे या चेंज इन साइन, जब भी कहता है पॉइंट की बात करता है तो आप बताएंगे जीरो होगा। बेंडिंग मोमेंट कह रहा है कि bending moment on the section, यदि पॉइंट जिस पॉइंट की बात करता है तो कहेंगे शेयर फोर्स उस पॉइंट पर जीरो होगा, लेकिन सेक्शन की बात करता है तो कह रहा है bending moment on a section is maximum where shear force change the sign. Option जो होगा वो सी होगा करेक्ट। कह रहा है क्वेश्चन नंबर 144, question number 144, the shear force at a certain point on a beam change the sign plus value to minus value अथवा minus value to plus value, the bending moment at a point will be zero. बिल्कुल नहीं, मैक्सिमम होता है तो ऑप्शन फॉल्स बोलेंगे, यानी ऑप्शन फॉल्स होगा। जब shear force plus से माइनस या माइनस से प्लस करता है तो वहां पर बेंडिंग मोमेंट का मान मैक्सिमम होता है, जैसा कि ऊपर क्वेश्चन पुटअप हुआ है। Question number 145, when a load on the, uh, when a load on the free end of cantilever beam is increase failure will be occur. इतना दिमाग में बैठा लेंगे, कैंटिलीवर बीम है और कैंटिलीवर बीम के चाहे लोड यहाँ दे, यहाँ दे, यहाँ दे, कहीं पर भी लोड कितना भी लगा दिया जाए, जब failure, failure always occur at the fix point. हम फिक्स पॉइंट पर फेल्योर को कंसीडर करते हैं, हमेशा cantilever beam at the fix end पर ही फेल होता है। और इसी कॉन्सेप्ट को देखते हुए अब न-, अब नए जो मॉडर्न में ब्रिज भी इसी कैंटिलीवर बीम के सिद्धांत पर बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 146 का, the bending moment at the free, the bending moment at the free end of the cantilever beam, bending moment at the free end of the cantilever beam. भाई कैंटिलीवर बीम है जिस फ्री सिरे पर बेंडिंग मोमेंट का मान कितना होगा, तो फ्री सिरे पर बेंडिंग मोमेंट का मान जाहिर सी बात है इसी का, इसी पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट का मान कितना होता है, तो कहेंगे जीरो होता है। तो 146 का जीरो, क्वेश्चन 146 का जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 147। क्वेश्चन नंबर 147 कह रहा है एक कैंटिलीवर बीम, ध्यान दीजिएगा ये फिगर जो दिया है इसी को देख करके आपको बताना पड़ेगा। A cantilever beam of length L and carry a point load W at a free end as shown in figure 2.41। Question देखिए दिया है, ये फिगर दिया है और थोड़ा सा इसको हम लोग, अ, वो, अ, इसका जूम इन कर दिया जाए तो आपको क्वेश्चन दिखेगा। A cantilever beam of length L carrying the point load W at the free end as shown in figure. देख रहे हैं ये फिगर जो दिया है ये वाला, ये फिगर आपको यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए आपको आंसर देना है फिगर को देखते हुए। ऑप्शन ए कह रहा है ए इज ए, ए वाला, इसका बाद A is the bending moment diagram and C is the shear force diagram. देखिए ए क्या बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है और सी शियर फोर्स डायग्राम है, बिल्कुल ही गलत है। A is the shear force diagram, आप बी वाला option A is the shear force diagram और C is the bending moment diagram. तो जाहिर सी बात है किसी कैंटिलीवर बीम के फ्री सिरे पर यदि कोई पॉइंट लोड लगा है तो उसका शियर फोर्स डायग्राम जो होगा वो रेक्टेंगुलर वेरी करेगा, उसका शेप जो होगा वो रेक्टेंगुलर होगा और जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा उसका ट्रायंगुलर होगा। ये दिमाग में एकदम बैठा लेंगे, कैंटिलीवर बीम के फ्री सिरे पर यदि कोई पॉइंट लोड लगा है तो shear force diagram rectangular shape होगा, मतलब कांस्टेंट रूप में वेरी करेगा, नॉन जीरो कांस्टेंट वेरी करेगा यदि पॉइंट लोड लगा है। और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो होता है वो लीनियर वेरी करेगा, लीनियरली मतलब एक प्रकार का इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन वेरी करेगा और साथ में इसका जो शेप होगा वो ट्रायंगुलर शेप होगा, नहीं ऑप्शन जो होगा वो बी सही होगा।
यानी क्वेश्चन नंबर 147 का ऑप्शन बी सही होगा। Next 148, question number 148, when a cantilever beam is loaded which concentrated load the bending moment diagram will be. When a cantilever beam is loaded with concentrated load the, the bending moment diagram, अभी हम लोग आपसे अभी अभी मैं इसका आंसर आपको डिस्कस किया था, आप खुद सोच के बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक कैंटिलीवर बीम जिस पर पॉइंट लोड लगा है तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम उसका कैसा होगा, तो इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन होगा। क्वेश्चन नंबर 148 का इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन होगा। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, आपको फिर से किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन RS KHURMI के न्यूमेरिकल में सॉल्व करते वक्त नहीं रहेगा। चाहे कोई भी एग्जाम दीजिए, आपको आराम से फिर पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम क्वेश्चन को सिर्फ टिक नहीं लगा रहे हैं, हम आंसर के द्वारा आपका सिर्फ क्वेश्चन को टिक नहीं लगा रहे हैं कि, अ, 148 का ये होगा, 149 का ये होगा। हम एक्सप्लेनेशन आपको दे रहे हैं, मतलब आपका एक तरीके से कॉन्सेप्ट रिवीजन हो जा रहा है। तो बिल्कुल आप उस रिवीजन को तैयार करेंगे ताकि आपका आने वाला एग्जाम फिर कभी होगा तो आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, आपका कॉन्सेप्ट जेन्युइन तरीके से क्लियर हो रहा होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number forty, 149, the bending moment diagram for a cantilever beam loaded with uniformly distributed load will be a parabolic. Bending moment diagram for a cantilever beam loaded with uniformly distributed load will be parabolic. यदि कैंटिलीवर बीम पर जो हमारा लोड है यो यूडीएल लोड है, यूडीएल लोड लगा है, तो उस केस में जो शियर फोर्स डायग्राम जो वेरी करेगा वो आपका इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन मतलब, लेकिन जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होगा वो पैराबोलिक। तो जो कह रहा है ना 149 का, वो बिल्कुल सही कह रहा है, यानी ऑप्शन जो होगा वो ए सही है, मतलब इसका हर क्वेश्चन, अ, आप नहीं कह सकते हैं गलत है। ओवरऑल 150 का क्वेश्चन देखेंगे, the maximum bending moment, the maximum bending moment of a cantilever beam as shown in figure 2.41, मतलब वही क्वेश्चन दिया है, यानी क्वेश्चन कौन सा है, ए वाला। यदि किसी कैंटिलीवर बीम पर पॉइंट लोड लगा है, यही क्वेश्चन आप समझेंगे। करा maximum bending moment of cantilever beam as shown in figure, जो ऊपर वाला फिगर दिया है, जो दिख नहीं रहा आपका स्क्रीन में तो मैं यहाँ बना दिया हूँ। The free end, the fix end, middle of length और एल बाई फोर ऑफ फिक्स। हमने एक चीज बोला था कि बेंडिंग यानी कि कैंटिलीवर बीम जो होता है वो फेल्योर हमेशा कहाँ होता है, फिक्स सिरे पर होता है। तो जाहिर सी बात है बेंडिंग मोमेंट जो मैक्सिमम होता है वो कहाँ होगा, फिक्स सिरे पर, यानी ऑप्शन बी सही है। क्वेश्चन नंबर 150 का option B is the correct. Bending moment maximum कहाँ होता है, कैंटिलीवर के फिक्स सिरे पर होता है। क्वेश्चन नंबर 151, क्वेश्चन नंबर 151 देखेंगे, the shear force of a cantilever beam, the shear force of a cantilever beam as shown in figure, वही वाला फिगर हम फिर बना दे रहे हैं।
The shear force of a cantilever beam as shown in figure, 0 at free end, W at fixed end, W at free end, 0 at fixed end, W throughout its length. तो आप बताइए, सोच के खुद बताइए कि क्या होगा भाई। इसका shear force diagram non zero constant होता है, W यहाँ भी होगा, W यहाँ भी, तो जाहिर सी बात है W throughout its length यानी पूरी लंबाई पर W मान कांस्टेंट रूप में वेरी करेगा। इसका शेप जो होगा वो रेक्टेंगुलर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसको मिटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी 152 वाला देखेंगे। The shear force of a cantilever beam, the shear force of a cantilever beam of length L carrying a uniformly distributed load of W per unit length at the free end. एक कैंटिलीवर बीम जिसपे पूरी लंबाई पर यूडीएल लोड लगा है, तो कह रहा है फ्री एंड पर शियर फोर्स का मान कितना होगा। फ्री एंड पर शियर फोर्स का मान कितना होगा, देखिए एक यूडीएल लोड लगा है तो कह रहा है यहाँ पर शियर फोर्स का मान कितना होगा। तो जब भी आप सॉल्व करते थे एफ एक्स का मान निकालते थे तो एक्स के टर्म में डब्ल्यू इंटू एक्स होता था, तो वहां पर आप जीरो रख देंगे एक्स बराबर, तो यहाँ पर शियर फोर्स का मान कितना होगा, जीरो होगा। तो यूडीएल लोड यदि कैंटिलीवर बीम पर लगा है और उसके फ्री सिरे पर से पर आपका शियर फोर्स का मान पूछा जा रहा है तो आप जीरो बताएंगे। हालांकि बेंडिंग मोमेंट का मान भी वहां पर जीरो होता है। The shear force, next question, the shear force of a cantilever beam of length L carry a UDL load of W per unit length at the fixed end. अब फिक्स एंड पर पूछा जा रहा है तो जाहिर सी बात है एफ डब्ल्यू इंटू एक्स होता है, तो एक्स बराबर जीरो रखेंगे यहाँ देगा, एक्स बराबर एल रख देंगे यहाँ देगा, तो डब्ल्यू इंटू एल मान का शियर फोर्स लगेगा और इसका जो वेरिएशन होगा वो स्ट्रेट लाइन होगा, कुछ इस प्रकार से वेरी करेगा। तो जाहिर सी बात है जो वेरिएशन होगा वो आपका जीरो से लेके डब्ल्यू इंटू एल होगा। तो इस वाले आंसर में कितना आंसर करेक्ट करेंगे, W into L. Question number one four fifty, one five four यानी कि question number one fifty four. The shear force diagram of a cantilever beam of length L carrying a uniformly distributed load W per unit length will be. The shear force diagram किस प्रकार से बनेगा जबकि उस पे यूडीएल लोड लगा है W पर यूनिट लेंथ का। तो shear force diagram right angle triangle बनता है। भाई अभी हमने डिस्कस भी किया था कि एक शियर फोर्स डायग्राम जो होगा वो राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा। किस केस में बनेगा, जब उस पर यूडीएल लोड लग रहा है। जब पॉइंट लोड लग रहा है तो वो रेक्टेंगुलर बनेगा। The bending moment of a cantilever beam of length L carrying a uniformly distributed load W per unit length at the free end. हमने बताया भी था कि फ्री सिरे पर शियर फोर्स भी जीरो हो रहा है और बेंडिंग मोमेंट भी जीरो होगा जब उस पर यूडीएल लोड लगा है, तो ऑप्शन ए रहेगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 154 का वन सॉरी क्वेश्चन नंबर 156 का the shear force and the bending moment are zero at the free end of cantilever beam if it is carry. कह रहा है कि कह रहा है इसमें से कौन सा ऐसे केस है जिसपे हमारा जिसपे कैंटिलीवर बीम के फ्री सिरे पर, इसमें से ये जो लोडिंग दिया है, ये जो लोडिंग ऑप्शन में दिया है ना ये पूरा, कह रहा है इसमें से ऐसा कौन सा केस है, कौन से लोडिंग वाला केस है जिसपे मतलब कैंटिलीवर में हम पॉइंट लोड लगाए या यूडीएल लोड लगाए या यूबीएल लोड लगाए, ऐसा क्या लगाए जिसपे फ्री सिरे पर शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट दोनों का मान शून्य हो। समझ रहे हैं आप हिंदी में, चूंकि हमारे जो डिप्लोमा स्टूडेंट्स जो हैं वो हिंदी मीडियम में पढ़ के जाते हैं, तो उनके पास जो सबसे सिंपल, अ, जो बुक परचेज करते हैं मार्केट में वो RS KHURMI सभी लोग के पास होता है। तो सबसे ज़्यादा उनको परेशानी जो होता है लैंग्वेज में होता है। तो हम प्रयास कर रहे हैं कि आपको लैंग्वेज में कोई परेशानी ना हो, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट आप जरूर समझ पाएँ। The shear force bending moment are zero at the free end of cantilever beam, it carry point load at the free end. तो point load at the free end तो अभी भी बताया गया है कि भाई पॉइंट लोड का यदि पॉइंट लोड है यहाँ पर तो शेयर फोर्स तो आपका कुछ इस प्रकार से आता है तो जीरो नहीं होगा। Point load at the middle of the length, बिल्कुल मिडिल में यदि हम लगाएंगे, चलो यहाँ तक से यहाँ जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर तो कुछ शेयर फोर्स आ जाएगा तो नहीं होगा। Uniformly distributed load over the whole length, यदि यूडीएल लोड लगा है ऐसे तो जाहिर सी बात है यहाँ पर हम शेयर फोर्स का कॉन्सेप्ट बनाए, यानी एफ एक्स का निकाले चाहे आप एम एक्स निकाले, दोनों ही एक्स में कोई एक रिलेशन मिलेगा। एक ड-, एक स्मॉल डब्ल्यू इंटू एक्स होगा, एक small W into X by, small W into X into X by two होगा। तो जाहिर सी बात है कि दोनों के एक्स में रिलेशन आएगा और एक्स बराबर जीरो रखते हैं तो जाहिर सी बात है वहां पर जीरो होगा। तो आपका जो, अ, आंसर होगा वो कौन सा होगा, सी आंसर सही होगा कि एक कैंटिलीवर बीम जिस पे यूडीएल लोड लगा है उसके फ्री सिरे पर शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट दोनों का मान जीरो होगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पुटअप भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन देखते हैं 157। The bending moment of a cantilever beam of length L carrying the uniformly distributed load W per unit length at the fixed end. अब देखिए फिक्स एंड पर बेंडिंग मोमेंट पूछा गया। भाई W अभी हमने बताया था एक रिलेशन की एम एक्स बराबर W X square by upon two होता है, तो एक्स बराबर एल रख देंगे तो W L square upon two हो जाएगा। तो आंसर कौन सा हो जाएगा सही बताइए। अच्छा बेंडिंग मोमेंट पूछा है, ध्यान दीजिएगा, बेंडिंग मोमेंट पूछा है, आंसर कौन सा हो जाएगा 157, आंसर हो जाएगा W L square upon two. 158 का the maximum bending moment of a cantilever 158, question number 158 देखते हैं। The maximum bending moment of cantilever beam of length L carrying the carrying a uniformly distributed load W per unit length lie at the middle of the length. करा maximum bending moment cantilever beam का, एक कैंटिलीवर बीम जिसकी लंबाई एल है और उस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा है, तो क्या मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट उसके मिडिल में होगा?
At middle of the length, its length, बिल्कुल गलत है, नहीं भाई, आप फिक्स पर मैक्सिमम होता है। क्वेश्चन नंबर 159 का the shear force diagram for a cantilever beam of length L carrying the uniformly varying load. ध्यान दीजिएगा, अब यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड पूछा गया है, यूवीएल लोड, हमारा लोडिंग डायग्राम ही ट्रायंगुलर है। ध्यान दीजिए, जब लोडिंग डायग्राम ट्रायंगुलर होता है तो शेयर फोर्स डायग्राम जो वेरी करेगा वो पैराबोलिक और बेंडिंग मोमेंट क्यूबिक पैराबोलिक। इतना दिमाग में रखते हुए हम लोग आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। The shear force diagram for a cantilever beam, एक शेयर फोर्स, एक कैंटिलीवर बीम जिसकी लंबाई एल है उस पर यूवीएल लोड लगा है, एक समान रूप से बदलता हुआ भार लगा है, जीरो एट फ्री इन मतलब जीरो यहाँ पर और फिक्स पर मैक्सिमम, कुछ इस प्रकार से लोडिंग डायग्राम लगा है। और per unit length at the fix end, the shear force पूछा है यहाँ पर क्या होगा। The shear force diagram for a cantilever beam of a length L carrying the uniformly varying load 0 at free end, W per unit length at fix end. तो shear force diagram पूछा गया है, यहाँ पर shear force नहीं पूछा गया, बस पूछा गया है कि भाई डायग्राम किस प्रकार से होगा। तो हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होगा या वर्टिकल स्ट्रेट लाइन होगा, इंक्लाइंड लाइन होगा, पैराबोलिक लाइन होगा। तो हमने एक पहले ही स्टेटमेंट बोल दिया, यदि लोडिंग डायग्राम ही ट्रायंगुलर है, मतलब वन डिग्री है, वन डिग्री का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन है, तो bending, uh, shear force diagram two degree होगा। टू डिग्री का मतलब होता है पैराबोलिक, और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम थ्री डिग्री होगा, मतलब क्यूबिक पैराबोलिक। तो यहाँ पर तो शेयर फोर्स पूछा है, तो जाहिर सी बात है ऑप्शन कौन सा सही होगा, पैराबोलिक। जब हमारा कोई लोडिंग डायग्राम यूवीएल होगा, इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन में लोडिंग है, ट्रायंगुलर लोडिंग है, तो उसका शेयर फोर्स डायग्राम पैराबोलिक रूप में वेरी करेगा, चाहे कोई भी बीम हो, उसका यदि लोडिंग डायग्राम ट्रायंगुलर है तो shear force diagram parabolic vary करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 160। The bending moment diagram for a cantilever beam of length L and carrying the gradually, देखिए ये भी gradual loading, varying load from zero at the free end and W per unit length at the fix end is parabolic. हमने अभी बताया bending moment cubic parabolic vary करता है, तो क्वेश्चन नंबर 160 का आपके हिसाब से क्या होगा, तो कहेंगे भाई ये तो गलत है। क्यों? क्योंकि bending moment diagram cubic parabolic vary करेगा। Option disagree. 161, the shear force of a cantilever beam of length L carrying the gradually varying load. The shear force of a cantilever beam of length L carrying gradually varying load from 0 at the free end, W per unit length at the fixed end.
Is at the fix end. अब शियर फोर्स पूछा है, मतलब आपका जो क्वेश्चन है वो यही है, आ, हम फिगर यहाँ बना दे रहे हैं, ये आपका क्वेश्चन है और यहाँ फिक्स सिरे पर शियर फोर्स पूछा है। तो फिक्स सिरे पर शियर फोर्स का मान कितना होगा, आप इस चीज़ को, फार्मूले को याद करेंगे और इसका डिटेल चाहिए कि किस प्रकार से हम शियर फोर्स निकाला जाता है, तो बिल्कुल हम फिर कह रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आपको एकदम इतनी अच्छे से क्लियर होगा। इसको हम एकदम थ्री बॉडी डायग्राम के थ्रू बार बार तोड़ते तोड़ते छोटा छोटा फिगर में इसको कन्वर्ट करके आपको निकाला जाता है और अपने मेथड से मैथमेटिक्स इसमें लगा करके निकाल लिया जाता है और आपको एकदम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो अभी तो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो क्वेश्चन में हम डिटेल नहीं जाएंगे और डिटेल के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लेकिन इसका आंसर क्या होगा कि जब हमारा यूवीएल लोड लगा है तो उसके फिक्स सिरे पर जो शियर फोर्स शियर फोर्स का मान कितना होगा, तो फिक्स सिरे पर शियर फोर्स का मान जो होता है वो डब्ल्यू एल बाई टू होता है, W L by two, option C सही है। बेंडिंग मोमेंट डायग्राम देखिए क्वेश्चन नंबर 162 है। Bending moment diagram, the bending moment of a cantilever beam of length L carrying the gradually varying load 0 at free end, 0 at free end and W per unit length is fix end. At the fix end, C bending moment कहाँ फिक्स एंड पर पूछा गया है, तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा। W L square upon six होता है, बेंडिंग मोमेंट जो वेरी करेगा वो क्यूबिक पैराबोलिक वेरी करेगा, लेकिन उसका मान जो होता है वो क्या होता है, W L square upon six, और शेयर फोर्स का मान कितना होता है, डब्ल्यू एल बाई टू। तो एक बार फिर से आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पुटअप होता है भाई। एक इसका यदि हमारा यहाँ पर शियर फोर्स का मान डब्ल्यू एल बाई टू होता है, लेकिन बेंडिंग मोमेंट का मान W L square upon six होता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर 162 का W L square upon six होता है। क्वेश्चन नंबर 163 का the bending moment, the bending moment at the end of simply supported beam will be zero. फिर से सुनेंगे, the bending moment at the end of simply supported beam will zero. Simply supported beam होता क्या है, जिसका एक सिरा हिंज हो दूसरा सिरा रोलर हो। जब इसका हम लोग देखते हैं, जब शेयर फोर्स या बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाते हैं तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम एंड में जीरो आता है। तो जो ये कह रहे हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि the bending moment at the end of the simply supported beam will be zero. Question number 164, question number 164 का देखेंगे, the maximum bending moment of simply supported beam of span, span मतलब पूरी लंबाई L and carrying the point load W at the centre of the beam. आप इसको बहुत ज्यादा हाईलाइट मींस बहुत ज्यादा क्वेश्चन पुटअप भी हुआ है। यदि पॉइंट लोड लगा है तो कह रहा है मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट का मान कितना होगा। तो आप जब इसको सॉल्व करते हैं, रिएक्शन निकाल करके एल बाई टू सॉल्व करते हैं, तो 164 का डब्ल्यू एल बाई फोर कुछ इस प्रकार से बेंडिंग मोमेंट आता है डब्ल्यू एल बाई फोर का, और इसका जो शेप होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है। क्वेश्चन नंबर 164 का option A W L by four होगा जब किसी सिंपली सपोर्टेड बीम पर पॉइंट लोड उसके मिडिल में लगता है। क्वेश्चन नंबर 165 का the bending moment diagram of a simply supported beam loaded its centre कैसा होता है? ये राइट एंगल ट्रायंगल होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, इक्विलैटरल ट्रायंगल होता है, ए रेक्टेंगुलर होता है। हमने अभी बोला था आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, कुछ इस शेप का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 166, the maximum bending moment of a simply supported beam with central या central point load lie at the point of loading. करा maximum bending moment of a simply supported beam with central point load lie at the point of loading. तो इन्होंने जो बोला है बताइए क्या कह रहा है, बिल्कुल सही कह रहा है कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो होगा सिंपली सपोर्टेड बीम में वो सेंट्रल पॉइंट पर लाई करता है at the point of loading. Point of loading के केस में ऑप्शन जो होगा वो 66 का वो आपका ए सही है। क्वेश्चन ऑप्शन ए सही है। The shear force 167, the shear force of एक simply supported beam carrying a central load change the sign. The shear force of a simply supported beam carry a central point load change the sign its mid point. जब हम लोग इसको डायग्राम के रूप में खींचते हैं, शेयर फोर्स खींचते हैं, तो जो उसका शेयर फोर्स डायग्राम बनता है वो कुछ इस प्रकार से बनता है। एल बाई टू पर इस साइन को चेंज करता है, तो जाहिर सी बात है जो इन्होंने कह रहा है वो सही है। क्या सही है कि shear force of a simply supported beam, किसी सिंपली सपोर्टेड बीम जिस पे पॉइंट लोड लग रहा है, शेयर फोर्स क्या उसके मिड में बदलता है, तो बिल्कुल बदलता है। ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 168, क्वेश्चन नंबर 168 देखते हैं। देखिए ये थोड़ा सा आप सोचेंगे कि 168 का ऑप्शन नहीं दिया है, बिल्कुल ऑप्शन दिया है। राइट साइड में देखिए फिगर, वही option A B C D दिया है, ऑप्शन सब कुछ दिया है। क्वेश्चन नंबर 168 का ये simply supported beam is loaded as shown in figure, figure आपके सामने दिया है। The bending moment diagram will be, देखिए लोडिंग है यानी एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसपे दो पॉइंट लोड आपका फ्रॉम एंड सिरे से ए ए डिस्टेंस पर लगा है, और आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए कि इसका बेंडिंग मोमेंट डायग्राम क्या होगा। भाई शेयर फोर्स डायग्राम आप इसका खींचते तो एक हमारा रेक्टेंगुलर इधर बनता उधर बनता, लेकिन बेंडिंग मोमेंट डायग्राम देखेंगे तो हमारा जो पॉइंट लोड जहां जिसके बीच में यानी सी के जस्ट पहले ए के जस्ट बाद कोई भी लोड नहीं लगा है, उस केस में हमारा जो shear bending moment diagram vary करता है वो स्ट्रेट लाइन मतलब इंक्लाइंड लाइन वेरी करेगा। ऑप्शन ए जो होगा वो सही होगा।
The shear force, the shear force in a centre of simply supported beam carrying a uniformly distributed load W per unit length, यानी एक simply supported beam, the shear force पूछा गया, the shear force in a centre of simply supported beam, एक सिंपली सपोर्टेड बीम जिस पे हमारा यूडीएल लोड लगा है, तो सेंटर पर शियर फोर्स कितना होगा। तो पहले तो हमने बता दें भाई इस पे यूडीएल लोड लगा और आपसे पूछा जा रहा है कि इसके सेंटर पर शियर फोर्स कितना होगा। तो जब भी आप बनाए होंगे कुछ इस प्रकार से आपका जो डायग्राम शेयर फोर्स होता है, शेयर फोर्स का डायग्राम कुछ इसी प्रकार से होता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो लोडिंग डायग्राम है वो यूडीएल है, तो shear force diagram inclined straight line vary करेगा और बेंडिंग मोमेंट पैराबोलिक वेरी करेगा। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए सही होगा, 169 का shear force at the centre of the beam in simply supported beam with uniformly distributed loading mid point पर जीरो होता है। क्वेश्चन नंबर 170 देखेंगे, क्योंकि देखिए टाइम क्वेश्चन में लग रहा है, क्यों? क्योंकि हम लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं, और ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे और ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि और ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे, क्योंकि और ज़्यादा करने का मतलब आप थियरी वाला क्लास कर लीजिएगा, आपको और क्लियर हो जाएगा। 170, the bending moment in a centre of simply supported beam carry uniformly distributed load W per unit length. एक सिंपली सपोर्टेड बीम जिस पे हमारा यूडीएल लोड लग रहा है, तो कह रहा मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट का मान कितना होगा। तो bending moment simply supported beam W per unit, तो बेंडिंग मोमेंट का मान हालांकि यहाँ पर मैक्सिमम भी पूछता तो भी, लेकिन यहाँ कह रहा bending moment in the centre of simply supported beam, तो सेंटर न पूछ के यदि आप यहाँ मैक्सिमम पूछता तब भी आप समझ गए जाते कि मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो होगा, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट होगा वो सेंटर पर होगा। कौन से बीम में? जब उस पर यूडीएल लोड हमारा लगा है एक सिंपली सपोर्टेड बीम में। तो W L square upon eight आता है, ऑप्शन डी सही होगा। इसको आप याद करेंगे कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम जिस पे यूडीएल लोड लगा है उसके सेंटर पर जो बेंडिंग मोमेंट होता है वो W L square upon eight होता है, यही उसकी मैक्सिमम वैल्यू होता है। और इसका जो शेप होता है कुछ इस प्रकार से होता है, W L square upon eight. जब उस पर पॉइंट लोड लगा होता है तो इसके जस्ट पहले आप देखे थे डब्ल्यू एल अपान फोर आता था। ये कैपिटल डब्ल्यू है और ये वाला स्मॉल डब्ल्यू, इसकी यूनिट किलो न्यूटन प्रति मीटर है और इसकी यूनिट सिर्फ और सिर्फ न्यूटन है। तो आप क्वेश्चन को बड़े ध्यान से आप समझेंगे और बड़े ध्यान से आप पढ़ के एग्जाम में आंसर को टिक लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर 171 का the shear force at the end of the simply supported beam carry a uniformly distributed load W per unit length. कह रहा है एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसपे यूडीएल लोड लगा है, और कह रहा है कि इंड सिरे पर, यानी कि कह रहा है shear force at the end of simply supported, end का मतलब दोनों सिरा पर शियर फोर्स का मान कितना होगा, तो डब्ल्यू एल बाई टू और डब्ल्यू एल बाई टू कुछ इस प्रकार से आपका आता है। इधर आपका प्लस होगा तो इधर माइनस, तो डब्ल्यू एल बाई टू इधर और डब्ल्यू एल बाई टू इधर, तो W L by two at one end और minus W by L by two other end. Option C सही होगा क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी वन का। सेवेंटी टू का देखेंगे, वन सेवेंटी टू का the shear force diagram for a simply supported beam carrying the uniformly distributed load W per unit length. Same question है, करा शियर फोर्स डायग्राम किस प्रकार से बनेगा, तो ऑप्शन में अभी अभी हम लोग सॉल्व किए भाई, दो राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, तो two right angle triangle option B सही होगा क्वेश्चन नंबर 172 का। 73 का, 173 का the bending moment diagram for a simply supported beam carrying uniformly distributed load W per unit length. तो बेंडिंग मोमेंट किस प्रकार से वेरी होगा, तो ये पैराबोलिक सही बोला, the bending moment diagram simply supported beam uniformly distributed load के लिए हम पैराबोलिक रूप में बताए थे अभी अभी कि पैराबोलिक रूप में वेरी करेगा। क्वेश्चन नंबर 173 का ऑप्शन डी सही होगा। 174 का the shear force at the question number 174, the shear force at the centre of simply supported beam with gradually varying load. ध्यान देंगे ये वाला लोड आपका ग्रेजुअल वेरिंग लोड यानी यूवीएल लोड लगा है। फ्रॉम जीरो एट बोथ एंड, इसका यदि बनाना चाहेंगे जीरो एट बोथ एंड और maximum zero at both end to W per unit at the centre, मतलब यहाँ पर डब्ल्यू किलो न्यूटन प्रति मीटर है और यहाँ वाला यहाँ वाला जीरो है। तो करा shear force at the centre of simply supported beam. अब बताइए यहाँ पर शियर फोर्स का मान कितना होगा भाई, इसका शियर फोर्स डायग्राम कुछ इस प्रकार से वेरी करेगा। शियर फोर्स सेंटर पर तो जीरो ही होगा, चाहे आपका, चाहे आपका कोई भी बीम हो, मतलब सॉरी ये जो सिंपली सपोर्टेड बीम है तो जाहिर सी बात है चाहे आपका यूडीएल लोड है चाहे यूवीएल लोड है, सेंटर पर जीरो ही होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, यानी यहाँ पर जीरो। अभी अभी देखिए कुछ देर में आपका इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि इसके इंड सिरे पर शियर फोर्स का मान कितना होगा, फिर क्वेश्चन आएगा कि भाई इसके लिए बेंडिंग मोमेंट का मान कितना होगा सेंटर पर। तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहले 175 का, क्वेश्चन नंबर 175 का देखते हैं, the bending moment at the centre of simply supported beam with gradually varying load from zero at both end W per unit length at the centre W L by four. करा the bending moment at the centre of simply supported beam with gradually varying load from zero at both end W per unit length at the centre, क्या डब्ल्यू एल बाई फोर होता है? क्वेश्चन नंबर वन सेवेंटी Five. Question number 175 का डब्ल्यू एल बाई फोर नहीं होता है, डब्ल्यू एल बाई फोर नहीं होता है, आंसर आपका no. The maximum bending moment for a simply supported beam with gradually varying load, ये ग्रेजुअली वेरिंग लोड वाला ही क्वेश्चन सब चल रहे हैं। Gradually varying load from zero at both end W per unit length at the centre lie at the centre of the beam, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट जो होगा वो आपका सेंटर पर ही होता है। देखिए ये क्वेश्चन जो 177 का है वो ईएस में भी पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्वेश्चन 177 का। ये सिंपली सपोर्टेड बीम, ये सिंपली सपोर्टेड बीम, ये simply supported beam with gradually varying load from zero at B and W per unit length at A, ये फिगर आप दिख रहा है। हम इसका ट्रिक बताएंगे आप कैसे याद करेंगे। As shown in figure 2.43, the shear force at the B is equal to, first of all reaction, जब कभी-कभी देखिए रिएक्शन पूछता है कि यहाँ और यहाँ का रिएक्शन क्या होगा, तो जाहिर सी बात है जिस पे ज़्यादा लोड लगेगा उस पे रिएक्शन ज़्यादा होगा, जिस पे लोड कम लगेगा उस पे रिएक्शन कम होगा। तो ईएस में क्या करता था, कह रहा था कि रिएक्शन एट पॉइंट ए और बी, एक इतना कामा इतना, इतना कामा इतना, कुछ इस प्रकार से दिया है चार ऑप्शन। तो सब दोनों तो सब सही है, कुछ दो बाकी तो गलत सब लोग पहचान लेते हैं, लेकिन दो ऑप्शन उसका कंफ्यूजन वाला होता है। और वो कभी ए होता है कि यहाँ का ए वैल्यू और यहाँ का ए वैल्यू, मतलब यहाँ कौन सा वैल्यू रहेगा, यहाँ कौन सा वैल्यू रहेगा, मतलब ए वैल्यू और इस वैल्यू में कंफ्यूजन रहेगा कि ए कहाँ रहेगा और ए कहाँ रहेगा। तो हम बता दें कि जहाँ पर लोड ज़्यादा रहेगा वहाँ पर रिएक्शन ज़्यादा आएगा, तो रिएक्शन कहाँ पर ज़्यादा आएगा, रिएक्शन यहाँ पर मैक्सिमम होगा और रिएक्शन यहाँ पर मिनिमम होगा। तो जाहिर सी बात है शियर फोर्स कहाँ पर मैक्सिमम होगा, यहाँ पर शियर फोर्स मैक्सिमम होगा और यहाँ पर शियर फोर्स मिनिमम होगा। तो कह रहा है shear force B at B, B पर, तो जाहिर सी बात है शियर फोर्स बी पर कितना होगा, तो एक है डब्ल्यू एल बाई सिक्स और दूसरा है डब्ल्यू एल बाई थ्री, तो दोनों में से छोटा कौन सा है, तो W L by six. One seventy seven का ऑप्शन ए सही है, क्योंकि यही आप याद रखेंगे, एक होता है डब्ल्यू एल बाई थ्री और एक होता है डब्ल्यू एल बाई सिक्स, बस दोनों याद रखिएगा, बाकी हमारा कॉन्सेप्ट लगाएंगे। क्योंकि अभी आप आंसर आप देखे होंगे तो आपको रटा गया होगा, लग रहा होगा कि समझ में आ गया, बट नहीं आता है उस समय आप भूल जाएंगे। तो मेरा कॉन्सेप्ट वहाँ अप्लाई करेंगे कि डब्ल्यू एल बाई सिक्स और डब्ल्यू एल बाई थ्री रटे रहेंगे और रटने के बाद आप क्लियर कर लेंगे कि भाई इस प्रकार का लोड, जहाँ लोड कम होगा वहाँ रिएक्शन कम होगा और जहाँ लोड ज़्यादा होगा रिएक्शन ज़्यादा होगा। तो डब्ल्यू एल बाई सिक्स बड़ा है या डब्ल्यू एल बाई थ्री, तो कहेंगे डब्ल्यू एल बाई थ्री बड़ा है।
तो रिएक्शन यहाँ डब्ल्यू एल बाई थ्री आएगा और यहाँ पर डब्ल्यू एल बाई सिक्स। यदि आपको रिएक्शन निकालना सीखना है तो बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, फिर से बोल रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। हालांकि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से इस रिएक्शन निकालने सीख लीजिएगा ऐसे बीम का। दूसरा 178 question number, for a beam as shown in figure the shear force at A is equal to. अब ए पर पूछा गया तो जाहिर सी बात है ए पर कौन सा होगा आंसर, कहेंगे भाई जिस पे रिएक्शन ज़्यादा होगा निकालते वक्त, आप यदि खींचे होंगे तो मालूम होगा आप बीम शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। तो 178 तक क्लियर होगा। 179 का देखेंगे question, for a beam as shown in figure, मतलब सेम फिगर वही है, the shear force diagram between A और बी। भाई शेयर फोर्स डायग्राम यदि हमारा यूवीएल लोड लगा है तो shear force diagram parabolic vary करेगा, तो 179 का कैसा होगा, पैराबोलिक वेरी करेगा, option A. Question number 180, the maximum bending moment for a beam as shown in figure. The bending moment maximum होगा वो W L square upon nine root of three होता है, लेकिन ये कितने दूरी पर होता है नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Question number 181, the maximum bending moment for a beam as shown in figure lie at the center, lie at center x is equal to L by root of three होता है जब इसको सॉल्व करेंगे। The point of contraflexure is the point where shear force change the sign, bending moment sign को जब बदलता है तो पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर बदलता है। बेंडिंग मोमेंट मतलब कभी कनकेविटी डाउनवर्ड जा रहा है फिर कनकेविटी अपवर्ड जाएगा, तो ये वाला जो पॉइंट मिलता है वही पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर बनता है। ये ओवरहैंगिंग बीम के लिए है। 183 का when the shear force at a point is zero then the bending moment, when the shear force at a point is zero the bending moment at a point is maximum. यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, आंसर को मैक्सिमम दिखाएंगे। क्वेश्चन नंबर 183 का maximum. Question number 184 question number करा in a simply supported beam carry a uniformly distributed load W per unit length. The point of contraflexure lie at the center of the beam, lie at the end of the beam, depend upon the length of the beam, does not exist. Does not exist क्यों होगा, क्योंकि हमारा सिंपली सपोर्टेड बीम में किसी प्रकार का पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर नहीं बनता है। तो जाहिर सी बात है किसमें बनता है, ओवरहैंगिंग बीम में, तो ओवरहैंगिंग बीम आएगा तो देखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा एक चीज़ और हम बता दें, ये तो RS KHURMI से जो रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग उसी को सॉल्व कर रहे हैं। यदि हमारा जो पेपर से कलेक्टेड क्वेश्चन जो 2000 हमने सोम का जनरेट किए हैं, यदि उसी इस प्रकार के क्वेश्चन और भी थोड़ा ईएस और गेट लेवल का आप पढ़ना चाहते हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आपको फिगर वाला और भी बहुत ऐसे क्वेश्चन जो गेट और ईएस में पूछा गया है या uuprvunl का और ज़्यादा क्वेश्चन या SSC JE में जो अच्छे क्वेश्चन आए होंगे उस प्रकार का क्वेश्चन का solution हम लोग अलग से आपको सीरीज हमारे चैनल पर चल रहा है, आप वहां से देख लीजिएगा। अभी हम लोग RS KHURMI का ऑब्जेक्टिव टाइप, शेयर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम सॉल्व कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं।
Eighty five, one eighty five, when, when there is sudden increase, when there is sudden increase, sudden increase or decrease in shear force diagram between any two point, it indicate that there point load at the point load at the two point, no loading between the two point, uniformly distributed load between the two point, uniformly varying load between the two point. Question को समझ लीजिए। कह रहा है when there is sudden increase or decrease, sudden increase or decrease, देख रहे हैं ना, in shear force diagram between the two point it indicate that, भाई पॉइंट लोड लगा होता है तो शेयर फोर्स जो होता है वो सडन इंक्रीज और डिक्रीज करता है। जैसे सपोज कि हम ऐसे फिगर बना दें कि यदि यहाँ पॉइंट लोड लग रहा है तो शेयर फोर्स डायग्राम यहाँ आएगा ऐसे सडन इंक्रीज या डिक्रीज करेगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर सडन, सडन का मतलब अचानक रूप से बदलना। तो क्वेश्चन नंबर, उम, अ, इसका कितना हो जाएगा A. Question number next, when a shear force diagram between any two point in inclined straight line, shear force diagram between two point in inclined straight line, it indicate that there is uniformly varying load. बिल्कुल गलत है। फिर से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, हालांकि चूंकि, अ, हो सकता है कि maybe when a shear force diagram between two point in a inclined straight line is an inclined straight, it indicate, वो इंडिकेट करता है there is a uniformly varying load between the two point. हमने बताया कि यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड के लिए शेयर फोर्स डायग्राम आपका पैराबोलिक वेरी करता है, इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन नहीं वेरी करता है। तो ऑप्शन जो होगा वो नो होगा, सही कह रहे हैं, नो होगा। तो मे बी आंसर कुछ भी आप देख लीजिएगा, बुक वाले में भी आंसर कुछ अलग होगा, लेकिन हम कॉन्सेप्ट बता दे रहे हैं आपको कि दो पॉइंट पर यदि इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन हमारा शेयर फोर्स डायग्राम वेरी करता है, वो कब करता है, जब हमारा यूडीएल लोड लग रहा है। इन्होंने क्या करा, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड लगा रहे हैं, यूवीएल लोड, मतलब इस प्रकार से यूवीएल लोड लगाया जा रहा है दो पॉइंट के बीच में, तो शेयर फोर्स डायग्राम जो वेरी करेगा वो कैसा करेगा, पैराबोलिक करता है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो आंसर 186 का कितना मारेंगे, नो रहेगा। 187 का when a shear force diagram is a parabolic, when a shear force diagram is a parabolic between the two point it indicate that, करा point load at the two point, बिल्कुल नहीं, no loading between the two point गलत है, uniformly distributed load varying the two point, uniformly varying load between the two point. जब यूवीएल लोड लगा होता है तो शेयर फोर्स डायग्राम जो होता है वो आपका पैराबोलिक रूप में वेरी करता है। क्वेश्चन नंबर 187 का डी सही है। When there is no increase or decrease in shear force between the two point, भाई दो पॉइंट के बीच में शेयर फोर्स डायग्राम नहीं बदलता है, मतलब एक तरीके से कांस्टेंट रहता है। It indicate that no change in bending moment, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जैसे सपोज कि हम लोग ये यहाँ से यहाँ तक, अम, शेयर फोर्स डायग्राम आपका सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए आप ऐसे समझिए, सिंपल सा हम यहाँ समझा दे रहे हैं आपको। जैसे सपोज कि पॉइंट लोड है और यहाँ पर लगा है तो शेयर फोर्स डायग्राम देखे होंगे कुछ इस प्रकार से बना होता है, लेकिन बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कुछ इस प्रकार से बना होता है।
तो जाहिर सी बात है यहाँ से यहाँ पर शेयर फोर्स डायग्राम तो बदल नहीं रहा, ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, लेकिन बेंडिंग मोमेंट डायग्राम तो चेंज हो रहा है। तो जाहिर सी बात है आंसर इसका फॉल्स होगा। 188 का हम फॉल्स सही कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 189 का देखेंगे, which of the following statement is the correct. A continuous beam has only two support at the end. ये continuous beam has only two support, बिल्कुल गलत है। कंटिन्यूअस बीम दो से अधिक पर होता है। ये uniformly distributed beam spread uniformly over the whole length of the beam. ये बेंडिंग मोमेंट लग रहा है, ये सही है। Bending moment is maximum, shear force is maximum, गलत है। The maximum bending moment of uni, uh, simply supported beam length L with central load W, W L by eight, गलत है। यानी आंसर आपको लग रहा है कि ये uniformly distributed load spread uniformly over the whole length of the beam, पूरी लंबाई पर आपका एक समान रूप से वितरित रहता है। स्पेयर मतलब वितरित होना। Question number one, uh, sorry one eighty nine का हो गया। क्वेश्चन नंबर 119 का देख लेते हैं। Question number 190, match the list A and list B, मतलब ग्रुप ए ग्रुप बी। देखिए इस प्रकार का question at least minimum 1 minute आप लग जाएगा यदि आप अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। uuprvunl में क्वेश्चन कुछ मैचिंग द लिस्ट ए और लिस्ट बी टाइप में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ईएस में भी सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो जाहिर सी बात है यदि आप इस प्रकार के क्वेश्चन सॉल्व कर लेते पाते हैं बहुत स्पीड में, तो जाहिर सी बात है आपका सिलेक्शन के चांसेस भी इंक्रीज कर जाएगा। द-, पहला देखेंगे ग्रुप ए में, the shear force at the free end of cantilever beam carrying the uniformly distributed load. तो जाहिर सी बात है इसको हम बोलेंगे कि भाई एक कैंटिलीवर बीम है जिसके फ्री सिरे पर शेयर फोर्स का मान पूछा गया, जबकि उस पर यूडीएल लोड लग रहा है, तो इसका मान तो जीरो होगा। यानी आंसर आपका क्या होगा, आंसर जो होगा इसका थोड़ा सा और स्क्रीन नीचे करते हैं, आंसर जो होगा वो आपका जीरो होगा। फिर कह रहा है bending moment at the fix end of the beam, bending moment कितना होगा क्वेश्चन बी का, तो जाहिर सी बात है बेंडिंग मोमेंट कैंटिलीवर पर मैक्सिमम होता है। क्वेश्चन सी का the maximum bending moment of simply supported beam carrying the uniformly distributed load W per unit, UDL load के केस में मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट का मान इतना होता है। देखिए max bending moment at the centre of simply supported beam with gradually varying load from zero both end and maximum centre W per unit, और इसका मान जो होता है ना W L square upon twelve होता है। तो आप ऐसे सही कर सकते हैं कि ए का जो होगा वो डी होगा और बी का जो होगा वो ए होगा और सी का जो होगा सी का होगा और बी होगा और डी का जो होगा वो सी होगा। तो आंसर जो डी ए बी सी होगा, डी ए बी सी, ये कुछ आंसर इस प्रकार से होंगे। आप इसको क्लियरली रूप में समझ लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 191। In a beam where shear force change the sign the bending moment will be. Question number 191, bending moment, the shear force change the sign the bending moment will be maximum होता है, यानी ऑप्शन कौन सा सही होगा? सी। 192, द पॉइंट ऑफ कंट्राफ्लेक्चर किसमें बनता है? कैंटिलीवर, सिंपली सपोर्टेड, ओवरहैंगिंग, हमने बताया भी था ओवरहैंगिंग। ये तो था क्वेश्चन नंबर 127 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 192 तक RS KHURMI बुक का MECHANICAL ENGINEERING में जो सबसे अधिक में स्टूडेंट्स के पास रहता है और इन सभी स्टूडेंट लगभग इस क्वेश्चन को, इस बुक को सॉल्व भी करते हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स को लैंग्वेज प्रॉब्लम होता है, जिसके लिए हमने काफ़ी इसको हिंदी में कन्वर्ट करने का भी प्रयास किया है। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे का क्वेश्चन जो टॉपिक है बेंडिंग स्ट्रेस पर हम आगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। हमारे वीडियो के साथ, चैनल के साथ बने रहिए।